नमस्कार जैहिन इत्यास बिमर्ष में एक वार फिर से आप सभी का स्वागत है यह बास आती हो आज हम आपसे इस बिमर्ष में जो चर्चा करने वाले हैं वह है आपके फाइनल एक्जाम के बारे में बहुत से बच्चे फाइनल एक्जाम के संदर्ब में चर्चा करते हैं ये कई तरह के प्रस्न सभी बच्चों के ध्यान में हैं उसका कारण है पिछले दो वर्स कोरोना पीरिड में बीते हैं और ये दो वर्स लगबग पढ़ाई से हम दूर रहे हैं हम जब स्कूल कॉलेज जाते थे तो कुछ ना कुछ हम लगातार करते रहते थे कोचिंग बगरा तो हमारी वो एक जो प्रैक्टिस है वो कहीं ना कहीं बादित हुई है आज हम इसी संदर में चर्चा करेंगे क्योंकि आपने देखा है मद्द्प्रदेस हाईर एजूकेशन की ओर से ऐसा आदेश आ चुका है कि अब जो भी एक्जाम होंगे वे सारे एक्जाम आफ लाइन मोड में ही होंगे यानि आपको कॉलेज सेंटर में जाकर परिक्षाय देनी हैं अभी पिछले महिने जो एक्जाम कंप्लीट हुए हैं जो पीजी क्लासेज के थर्ड सेमिस्टर के हुए हैं हमने देखा है वेभिन ने महाविद्यालों में शांती के साथ ये एक्जाम संपन हुए हैं कई उनिवस्टी में अन्य कक्षाओं के भी एक्जाम हो चुके हैं अब ग्रेजियोशन की तीनों क्लास और पीजी की फर्स सेमिस्टर क्लास इनके एक्जाम हुने हैं हम देख रहे हैं महाविद्यालों में लगातार रोनक बढ़ रही है छात्रों का भी काफी आन हुल जो इस वार first year में बच्चे आए हैं उनके लिए द्येले की परिक्षाओं में बैठना पहला अन्वब होंगा रोजो एक वालों फॉलाव द्यॉर तो Сबसे पहले हम जब परिक्षाओं उमारी पूरी तयारी होना चाहिए अप्रेल महा तक लगबग सभी कक्षाओं के एक्जाम प्रारंब हो जाएंगे जो PG क्लासेज हैं वो इसी मार्च महा में कम्प्लीट हो जाएंगी तो ऐसे में हमारी तैयारी अपडेट होना चाहिए समय बहुत कम है और सलेवस पूरा है अगर हम सलेवस की दृष्ची से देखा जाएं तो उसमें कहीं कोई कटोत्रा होने वाला नहीं है किसाब क्लास नहीं लगे हैं या कोरोना काल रहा है तो कहीं सलेवस कम हो क्योंकि विश्विद्याले की जो परिक्षाएं होती है वो एक सलेवस पर आधारित होती है और वो सलेवस जो है वो नेट पर भी उपलब दे विश्विद्याले की साइट्स पर भी उपलब दे आपके माविद्याले में भी उपलब दे तो हमें इसकी तैयारी पहले से ही करना चाहिए और तैयारी यदि हमने समय पर नहीं कि किसी कारण से हम लेट हो गए तो अब बिल्कुल समय लेट होने का नहीं है क्योंकि केवल ये दो माँ है मार्च और अप्रेल इनमें ही आपको अपनी विवस्था को बनाना पड़ेगा तो आप जब पढ़ाई लिखाई करें तो सबसे पहले तो आप जो भी पढ़ रहे हैं आप ये तैय कर लें कि जिस विशे में आप सबसे कमजूर हैं उस विशे को सबसे पहले पढ़े और रिवीजन भी करते रहें साथ आट गंटे आप लगातार पढ़ें लगातार पढ़ने से मतलब मेरा यह है कि आप ऐसी सिटिंग बनाएं कि आप 7-8 गंटे पढ़ सकें 24 गंटे में और एक साथ देड़ दो गंटे के बाद आप 10 मिट का पांच मिट का ब्रेक अबस्च चलें क्योंकि यदि आप लगातार बिना ब्रेक के पढ़ेंगे तो आप कहीं न कहीं एक उबन आती है और हमें उस उबन से बचना हैं क्योंकि किसी भी प्रकार के आलश्च में हम ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नहीं दे पाएंगे तो पढ़ते रहें बीच में ब्रेक लेते रहें पॉस्टिक खाते रहें और अपना जो पूरा फोकस है जो अपना ध्यान है वो अपने जो अध्यन में 100% नहीं दे पाएंगे और फिर परीक्षा हॉल में जब हम बैठेंगे तो बहां हम फिर इदर इदर की सोचेंगे कि इसके बाद क्या है इसके बाद क्या है रेटना नहीं समझ के पढ़ना है तो समझ के पढ़ने के लिए कुछ टिप्स मैं आज आपको दू हैं बीच में पढ़ाई में नियमित्ता नहीं रही तो ऐसे में हम जो डेट्स हैं उनको याद नहीं रख पाते हैं या नहीं रख पा रहे हैं तो हम आंसर कैसे लिखें तो आप इस पर ज़्यादा दिमाग खराब करने की आवश्यक्ता नहीं है ज़्यादा सोचने की लेकिन यदि आपने घटनाएं सही लिख दी और डेट गलत लिख दी तो आपके अंक कट जाएंगे क्योंकि डेट सीधे सीधे इंडिकेशन है जो आपको उस प्रस्चन के आंसर पर जाता है जो आपने कुशन किया है और उसका आंसर आप लिख रहे हैं और उसमें कोई डेट दे रहे हैं तो डेट उसी स्थिती में दें जब आप उसमें कंफर्म हो यदि डेट के मामले में कंफर्म नहीं है लेकिन घटना है आपको पूरी याद है तो आप घटनाओं के आधार पर ही अपना आंसर लिखें उसके लिए परियाप्त पेराग्राप का इस्तिमाल करें परियाप्त जो हाईलाइटर्स हैं उसका इस्तिमाल करें जहां जहां आपको लगता है कि इस चीज को विशे सूप से हमें दिखाना है उसका इस्तिमाल करें साप और अच्छे सुलेक से लिखें और साप और सच्छ प्रैक्टिस होनी चाहिए को पिछले दो बर से आपने मैं समझता हूं कुछ ज्यादा लिखा नहीं है और ऐसी इस्तिती में परीक्षा हौल में जब हम बैठेंगे तो हमें बड़ी परेशानी आने वाली है तो आप आज से ही इस वीडियो को देखने के बाद से ही आप जो भी पढ़ रहे हैं उसको लिख लिख कर देखते जरूर जाएं जैसे आपने कोई चीज पढ़ी तो उसको लिख के पहले क्लियर किया कि मैं कितना सही हूं कितना गलत हूं कौन-कौन से पॉइंट्स आपने भुला दिये हैं लिखते समय उनको साइड में लिखें और उन पर फोकस करकर फिर पढ़ें और फिर लिखें ऐसे जब आप दो-तीन वार पढ़के लिखेंगे तो आपका आंसर अपने आप में क्लियर हो जाएगा और आपको बाद में कोई परिशानी आने वाली नहीं है एक सीज मैंने और देखिए हमारे जो युवास आती हैं वो अमूमन बुक्स के प्रति उनका लगाव कम है वे टेस्ट बुक में कम इंट्रेस्ट लेते हैं और जो बाजार में 20 कोस्टन मिलती हैं उन पर उनका ध्यान विशेज रूप से रहता है वे सू स्लेवस में काफी बदलाओं हैं और अभी बहुत सी 20 कोस्टन नई नहीं लिखी गई हैं तो आप किसी भुलावे में ना आएं किसी भी प्रकार के गैस पेपर या अन्य चीजों के उसमें न पढ़ें आप किताब सामने रखकर और अपना स्लेवस सामने रखकर अध्यन करे और उसे लिख लिख कर देखें क्योंकि 20 कोस्टन में क्या आएगा क्या नहीं आएगा ये कंपशरी नहीं है कई बार हम 20 कोस्टन का नाम ऐसा देखने हैं कि महाविद्याले प्रकाशन या बिश्वद्याले प्रकाशन या उच्चछसिक्षा विभाग दोरा अन्मोदित त जो टलावी में ना आएं महाविद्याले किसी प्रकारगी 20 नहीं निकालता विश्विद्याले किसी प्रकारगी 20 कोश्चन नहीं निकालता उच्च सिक्षा विभाग भी किसी प्रकारगी 20 कोश्चन नहीं निकालता तो जो हाई रेजुकेशन है वो बुक्स निकालता है जो ह आपको अंक मिलेंगे ही एक और बात आप किसी भी प्रस्न को शौट में नपढेंगे अगर आप किसी भी आंशर को सौट में तुह हैं तो भले ही तयारी कर रहे हैं जो second year final के विद्ध्यारती हैं और जो PG के विद्ध्यारती हैं BA, VSC, Bcom, BHSC सभी, MA, Mcom, MSC, MHSC इन सभी के लिए 5 short answer और 5 long answer आते हैं परिक्षाओं में लिखने के लिए जो एक सामानी pattern है तो आप जो question याद कर रहे हैं important भी पढ़ रहे हैं मालो आपने 20 important question अपने पूरे स्लेवस में से तयार किये तो आप उसे निवंदात्मक तयार करें क्योंकि आप बड़ा पढ़ेंगे बड़ा याद करेंगे तो आप उसमें से छोटा लिख सकते हैं लेकिन छोटा पढ़के बड़ा नहीं लिख सकते तो आप पढ़ाई को shortcut में न लें 20 questions जैसी जो बाजार में series उपलब्दें उन पर focus करके ने रहें अपनी पढ़ाई अपनी किताबों के साथ करें बैठके एक आंत में करें कुछ tips हैं जिन पर मैं चाहूंगा आप ध्यान दें ये screen पर भी देखें इसको कि इन में क्या लिखा है हम time table किस प्रकार से तैयार करें और कैसे अपना अध्यान करें को कि time table भी बहुत जुरूरी है जब तक आपका time table क्लियर नहीं है तब तक आपके अध्यान में कहीं भी एक रूपता नहीं रहेगी तो time table सबसे पहले बना लें कितना समय बचा है उन समय के साथ से एक विशाय को कितना time देना है और उस time में कितना पढ़ना है कितना सोना है क्या करना है वो सारी गत्विदियां पहले से तैय होना चाहिए अगर किसी आपात काल में कोई समय हमने पढ़ाई का कहीं कट किया है तो उसे दूसरी जगे से हमें पूरा करना चाहिए क्योंकि समय हमारे पास एक्स्ट्रा बिल्कुल भी नहीं है और परिक्षा आप लाइन होनी है तो आप टाइम टेबल अवस्च बनाए जरा इन पॉइंट्स पर ध्यान दें यह टिप्स पर ध्यान दें इसमें टाइम टेब और चोटे-चोटे ब्रेक्स लें रिवीजन करते रहें सब्जेक के साफ से तैयारी करें तैयारी करते समय खुद को बेहतर बनाने पर फोकस करें क्योंकि यदि हम जो तैयारी कर रहे हैं और केबल कुछ भी पढ़ रहे हैं ऐसा नहीं है या किसी दोस्त ने सजेसन दे दिय पढ़ रहे हैं ऐसा भी नहीं आपको खुद को बेहतर बनाने के लिए काम करना है तो खुद को बेहतर बनाने के लिए पढ़ें और पिछले वर्सों के जो question paper हैं, उनका visualization करें, unsolved paper पिछले वर्स के, उनका visualization करें, उनको एक बार पूरा का पूरा revision कर लें, कि पिछले चार साल के कौन-कौन से question आये हैं, और अमूमन आप देखेंगे कि इस वर्स भी उनमें से आपको 50% question मिल जाएंगे, तो आप 50% क्योंकि समय हमारे पास कम हैं, कम हैं, और ऐसे में हमें तैयारी बहुत करनी हैं, और उसको इस हिसाब से हम कर सकते हैं, प्रात्विक्ता के अधार पर अपने अध्यन को तैय करें, कि मुझे पहले क्या पढ़ना है, यदि English मेरी कमजोर है, तो मैं English को पहले पढ़ूं, यदि Hindi में मैं कम रहेंगे, तो हमें आसानी होगी, तो पहले tough question पढ़ें, फिर आसान वाला question पढ़ें, जिससे आपको उसको याद रखने में, उसको ध्यान में रखने में ज्यादा आसानी हो, पढ़ते समय हमें हमेशा हमें अपने subject पर focus करना चाहिए, जो भी subject हम पढ़ रहें, यह नहीं क करते रहें, और बहुत जरूरी प्रक्रिया के रूप में इसको अपनाएं, क्योंकि रिवीजन बहुत जरूरी है, एक बार आपने पढ़ा और छोड़ दिया, तो आप भूल जाएंगे, और आप भी लिखनी पाएंगे उसको, तो बीच बीच में उसका रिवीजन करते रह है कि हम जब भी पढ़ें, और पढ़ते समय यह नहीं कि अब हमने दो दिन की छुट्टी लगा दी कि हम दो दिन लगाता पढ़ लिएं, ऐसी इस्तिती में हम फोकस नहीं कर पाएंगे, अपने उसको कॉंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे ध्यान को, क्योंकि हम जो भी पढ़ लें और पॉस्टिक आहार करें, परीक्षाओं के दिनों में बाजार की चीजां नहीं खाएं, तली बुनी चीजां नहीं खाएं, यह ब्रेड पकोड़े और यह चीजां जो मार्केट में उपलब्ध हैं, खुली चीजां हम बिलकुल नहीं क्राएं, क्योंकि हमें भीमार करें, बासी बोजन नहीं करें, और गरम गरम दूद जरूर पियें, जिससे हमें जो इनरजी मिले पढ़ने के लिए, तो इन कुछ चीजों को हमें जरूर ध्यान देना चाहिए, परियाप्त नीन भी लेना चाहिए, अगर हम परियाप्त नहीं सोएंगे, 6-7 गंटे की हमार ही महसूस करेंगे, हमें आलास आज़ेगा, दिन बर मालास में रहेंगे, तो हमें परियाप्त नीन भी लेनी चाहिए, और देखें इसमें, क्या विशेस है, एक्जाम की तैयारी में जो और टिप्स क्या क्या हैं, मन को हमेशा इस्तिर रखें, जो आपका मन हैं, उसको B회, मैं आदेसा Smart Virgin उसस पर ध्यान दें, Smart Virgin जडूर करें क्योंकि हम लिख के देख़ए, पढ़ाये फिर लिख के देख़ए अपने घ्र को जज़ादा improve कर सकते हैं अपने स्वयम तैयार करें इसमें कि हमें अपने स्वयम क्किष्च पनाने हैं मैंने जो पहले भी काता कि हमें बाजार के किसी 20 question पर ज़्यादा focus नहीं करना है अपनी किताब से स्वेम notes बनाने हैं और उन notes को पढ़कर ही exam में जाना है तो notes भी स्वेम बनाएं और स्वेम बनाएंगे तो हमें याद अपने आप होगा सीखते हैं तो notes जरूर बनाएं अपने दूसरों की मदद भी लें समय समय पर दूसरों की मदद लें क्योंकि हम दूसरों से पूछते रहें अपने मित्रों से भी पूछते रहें घर में बड़े अगर कोई हैं तो उनसे भी हम अपनी जो भी जिग्यासा हैं जो समस्या हैं उनका समाधान करते रहें उच्चारण पर खास ध्यान दें कई बार परिक्षाव में यह आता है question paper में हम पढ़ रहे हैं और हमारे समझ में नहीं आ रहा है तो हमें जो परिक्षा के वो यह कहते हैं हो बिल्कुल सही है उसके आधार पर आप लिखें उच्चारण में कई वार हमारे में दोस होता है मुषका अर्थ का अनर्थ कर देती हैं तो हमें उच्चारण पर भी विषयश ध्यान देना है कि यह पूछ क्या रहा है, question paper में पूछ क्या रहा है, यह बिलकुल ध्यान रखना है, model papers जो मैंने पहले का कि आप पिछले 3-4 साल की paper लेके अध्यान करें, उनको solve करें, जिससे आपको exam का pattern भी मालुम चलेगा और आप उसकी तयारी आसानी से कर पाएंगे, ए जब हम किताब में पढ़ते हैं तो एक अजीब प्रकार का अभावपन हमारे अंदर आता है, और अगर हम लेट के पढ़ेंगे तो हम निश्चत रूप से सो जाएंगे, तो आप लेट के पढ़ाई नहीं करें, नियमित योगा व्यायाम जरूर करें, नियमित रूप से सु हमें जब तनाव रहता है, तो हम उस तनाव से बचने के लिए योगा व्यायाम और ध्यान प्राणायाम जरूर करें, जिससे हम स्वस्त रहें और हमें किसी प्रकार की जो समस्या हैं वो नहीं नहीं आएं, तो इसलिए योगा व्यायाम करें, इसके अलावा देखें, फाल् से बड़ी ताकत आपकी practice बने का समय बचाए तो आप लगातार प्रेक्टिस करते रहें आप अपने हिसाब से जो पिछले पास साल के अंसॉल्ट पेपर आप सॉल्व करके आए हैं या जो आपने घर में तैयारी किया अपनी प्रेक्टिस नोट्स बना के उन्हीं पर फोकस करें या क्लास में आपको सरने जो बताया उस पर फोकस करें ऐसे बाजार की किसी बहका भी में नियमत पढ़ाई करने से स्टुडेंट करन्ट टॉपिक के साथ साथ प्रेवियस टॉपिक से भी अप्टू डेट रहते हैं जिससे वो किसी टॉपिक को आसानी से नहीं भूलते और पढ़े हुए टॉपिक लंबे समय तक याद रहते हैं परिक्षा का मकाम एक ऐसी सीड़ी है जिसे एक बार में कभी पूरा नहीं कर सकते इसलिए हमें धीरे धीरे चलना चाहिए समय के साथ हमें चलना चाहिए तभी हम मंजल पर पहुँचाँगे, एक दम से भागेंगे, मालों एक साथ हमने पड़ लिया साब सब कुछ रट लिया, सारी किताब रख लिये, सारे सलेवस रख लिये, तो हमें सफलता नहीं मिलेगी, हम कोई भी काम कर रहे हैं, धीरे धीरे एक विवस्तित तरीके से करें, तो हमें वो लंबे समय तक याद रहेगी और हम परिक्षाओं में सफल होंगे पढ़ाई के बीच आप 10-15 मिनिट के छोटे-छोटे ब्रेक्स अवस्च लें क्योंकि हमेशा पढ़ते रहने से कई बार बीच-बीच में हमें अपने उपर कंट्रोल नहीं रहता हमें कभी नीद आने लगती है कभी हम जटकी लेने लगते हैं कभी हम वासी लेने लगते हैं कभी हम सोचते हैं के चलो यार सो जाएं इसलिए बीच-बीच में हमें छोटे-छोटे ब्रेक्स 10-15 मिनिट के ब्रेक्स लें कुछ छोटी मोटी चीज हलकी फुलकी खावी लें जिससे क्या है कि थोड़ा हमारा इनर्जी आए और हम दुबारा उसमें लग जाएं चाहे कोई बिस्किट ले ले हैं कभी कभी चाय वाई ले ली हमने और फिर हम लगातार एक सिटिंग में साथ आठ गंटे हम लगातार पढ़ें क्योंकि अब हम पर समय नहीं है लेकर हम 24 गंटे पढ़ने की बात भी नहीं करें क्योंकि खाना पीना सोना नहाना दोना ये सब चीज हैं कोई भी व्यक्ति लगातार इन चीजों से बच नहीं सकता इसलिए इनको जरूर करें साथ साथ ब्रेक वगरा लें और अपनी प्रेक्टिस करते रहें उन पर फोकस क एक स्टुडेंट को ओस्तन साथ से आठ गंटे पढ़ाई करनी चाहिए पर सरीर के साथ साथ मन और बुद्धी पढ़ाई में समलित होना चाहिए अगर आप 7-8 गंटे तक लगाता और पढ़ाई करते हैं तो 17-18 गंटे या 20 गंटे पढ़ाई करने वाले जो बच्चे हैं उन पर आपकी 7-8 गंटे की पढ़ाई भारी पढ़ने वाली है तो ये कुछ टिप्स हैं इनके आधार पर आप अपनी तयारी कर सकते हैं साथी साथ जो फस्ट इयर में विद्धियारती इस वार आएंगे उनका पैटरन बदला हुआ है जो सेकंड इयर फाइनल के विद्धियारती है या पीजी के विद्धियारती है उनके लिए एक्जाम का जो टाइम है वो तीन गंटे का है तीन गंटे में आपको question paper solve करना है जि लेकिन जो फस्ट इयर के विद्धियारती है उनका exam pattern change है आप उस exam pattern के आधार पर ही तयारी करें जो बच्चे CC नहीं दे पाएं अभी तक बे CC complete करने जो नियमित चात्र है regular चात्रों के लिए करना हूं उनके लिए CC complete करना जरूरी है अगर आप CC में अनुपस्तित रहते है फेल हो जाते हैं तो आपका परिक्षा परिणाम नहीं आएगा और आपका जो रॉल नमबर है वो भी जनरेट नहीं होगा क्योंकि जब तक आपने CC जमानी के रॉल नमबर जनरेट नहीं होगा तो आप समय पर अपने CC जमा कर दें क्योंकि CC को online mode पर या open book पद्धती से कई महाविध्याले में जमा किया जा रहा है तो आप उसे समय पर जमा कर दें घर बैटे हैं अगर नहीं गए हैं तो आप contact करें अपने महाविध्याले में जाके संबंदित सिक्षक से और अपने CC जमा करें दूसरे जो रास्टी सिक्षा नीती के अंतरगत इस पर फस्टियर के नहीं है रिजल्ट आपका अच्छा और बुरा होगा तो आप उसको क्लियर करें आपने जो हजार रुपे वाली रसीद बनवाई है पहली एड्मिशन के टाइम पर उसमें आपके मेजर सब्जेक्ट माइनर सब्जेक्ट ओपन एलेक्टिव सब्जेक्ट आधार पार्टिक या आपने प्रोजेक्ट के इंतरगत सर्वेक्षन लिया है वो केशनल में जो 25 कोर्सेज की लिस्ट है उनमें से आपने क्या लिया है क्या परसनालिटी डवलपमेंट लिया है क्या लिया है उसके सारे तरीके मैंने पिछली वीडियो में बताया है आप चाहें तो उसका और वो यह सोचे कि मुझे नहीं बनाना है केवल रेगूर करें तो यह घलत बात है। आपको भी बनाना हैं प्रोजेक्ट भी बनाना है और आपको यह वोकेशनल कोर्स भी करना है। तो आप अभी से अपना मन पक्ता करें जिस महाविध्याले से जिस सेंटर से आप परीक्षा फोर्म भरने की सोच रहे हैं वहाँ जाके आप कॉंटेक्ट करें किस प्रकार से किस विशह पे आपको काम करना है जिससे परीक्षाओं में आपको कोई समस्या नहीं हो क्योंकि है आपके लिए भी सो नंबर का है और इसमें पास होना ज़रूरी है तो इन पर फोकस करें आप पूरी पढ़ाई करें जो मेजर सब्जेक्ट है उसमें दो पिपर होने हैं माइनर सब्जेक्ट में एक पिपर होगा ओपन इलेक्टिब में एक पिपर होगा फाउंडेशन के पूरा पेपर दो गंटे में होने वाला है समय आपके लिए दो गंटे हैं पैटर्न बदला हुआ है तीन अति लगोत्तरी चार लगोत्तरी और दो निबंदात्मक क्वेश्चन आएंगे पूराने मैंने जो वीडियो इतियास विमर्स में डाले हैं आप चाहें तो इन वीडि अध्यन करें और सफल हों मैं इस वर से कामना करता हूं कि आप बहुत अच्छे अंकों से पास हों आप इस सूचना को अपने मित्रों के साथ साजा करना चाहें तो इसको शेयर करें साथी साथ जो अभी तक इतियास विमर्स से जुड़े नहीं है जो भी बच्चे जो भी य जात्रों के लिए उपयोगी हैं उन पर मैं समय समय पर चर्चा करता रहता हूं तो आप इतियास विमर्स को सब्सक्राइब करें साथी साथ बैल आइकन पर जाएं और और के ऑप्शन पर जाएं जिससे आपको सारी की सारी सूचना है सबसे पहले मिलें इसके साथ ही जो वि कम्यूटी पर जाकर आप चेक कर सकते हैं यह कम्यूटी आप देखें इतियास विमर्स पर जाएं कम्यूटी पर वहां आपको इन से संबंदित सारी सूचना हैं मिलेंगी तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं आप अपने मित्रों को भी इतियास विमर्स से जोड़ सकते ह हैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिंद्ध